गुड़ीनिंग एंड वेलकम फ्रेंड्स चित्रलेखा ना आ रजुवात विशेश रजुवात एकले एडिटर्स वर्समा शनीवार नी एक सांजे फरी एक वार आपसवनू स्वागत छे मित्रो आपने जानिये छीए आपणे तेया वु कहवाई छे के मानसने जिवा मटे शुवा जोईए हवा पाणी एने खोराक अत्राण वस्तु आपणे बाल पणती भणता आएवाची ए पट्ट्य पुस्तको मा के हवा पाणी एने खोराक खोराक शुद्ध नथी मलतो आपणे जानिये छीए पाणी शुद्ध नथी मलतु क्यांक पिवा ना पाणी नी समस्या वो आपणे आवार नवार पोगवतावे आछी ए पन आपणे जानिये छीए पन हवे जे त्रीजो भाग छे जे हवाचे जे जीवा माटे अनिवारिया चे वो कहवाई ए पन शुद्ध नथी मलती एनी एक समस्यानों आपणे सामनों करिये जे जीहा वाद करिये छी आपणे दिल्ली माझे एर पोल्यूशन नी गंबीर समस्या सर जाई चे एनी अने एनलाई अने एर पोल्यूशन ने सुँख छे अने ये समस्या कई रिते गंबीर जे ये समझवानों आजे आपणे आपणे इसाथे जे निश्नात मेहमानों एक्सपर्ट सुपस्तिक छे अनी साथे प्रायतना करवाना छीए पन ए पहला चित्रलेकाना एडिटर हीरेन में आपनी साथे चोड़ाए गया है जे फर्स्ट आपने हमने आउ करिये और आजना मेहमानों साथे चर्चा मनों आरम करिये कि अरेन भाई वेलकम क्यम चो बस मजा क्यम चो तम्हां बस तम्हें आम थोड़ा उद्रस्खाव जए ले मुंबई नी अवाता स्वस्ता चैने हम मारे एक्चुली ये लेडिकर वुतु के बेदियस फिल्ला दिल्ली नीजे अपने एर कॉलिटी नीजे वात करिये एक्यू कि अपने एर कॉलिटी इंडेक्स आज आपड़े चर्चा कर सू ये लेडिकर वेदियस फिल्ला मुंबई मां दिल्ली करता हो अधरे खारा वाला था तो पॉल्यूशन देखा तो नो तो दिल्ली जेटू कांकि अटली ठंडी न थी परन तो मुंबई मां हालत खाराप्चे मारा सहीद घणा मदा लोको ना गला पना आजे खाराप्चे अटले टुक मा समस्या मात्रा दिल्ली पूर्ती न थी बिजी बत्ते पोलिटिकल समस्या होनी जेम आ समस्या भी शरू दिल्ली थी थाईचे पन लागवाका देशने पड़े तेम बड़ा राइट पन चर्चा क माने महमानों ने वाद करिये हैं शो झीश जी वाध्कैक प्राचीन जे आपड़ी एंटिक पीसीस छे एंटिक्विटीस 2 ते अने पाचा लावानी एक आपिशली डेविश्मरे रास्प्रत कवर Спाशुती करिसी दघ्वारा समस्या उस्था हैं ब已经न earned पण जे नोगमेवी वाद छे जे आपने वाद करता था ये छे हवाना प्रदूषण नी तो आजे इरेन भाई मारो विच्चार हो छे क्या आपने छाने आम पेली पारे टेकनिकल चर्चा करवाना पड़ले वाच्चेकों साथ येज चर्चा गरिये के वहानू प्रदूषण आपने छे शूंए कोने केवाई अने हवाना प्रदूषण थी जे मुश्किली ओसर जाई छे जे ने के वहाने के सामयने मानसने मनें तमने आप्रदूषण कई रीते नुक्षान करी शके केवा केवा येना हेजार ड़स छे येना विच्चे आपने चर्चा करी शूप और आपने मेहमानों ने आवकारिये खेला जी विवेक जी महेश्वाई एंड रवी कॉशिक आप सबका चित्रलेखा के इस डिजिटल मंच पे एडिटर सर्वर्स में आप सब लोगों का स्वागत है और वियाफ चित्रलेखा वी वेलकम यू फॉर इस वंड़ाफू दर्शकमित्रों आज हमारे साथ जो तिन महमान उपस्तित है हमारे साथ देली से सेंटर फॉर साइंस एन्वायरमेंट से विवेक चट्व पाध्या जी जुड़े हुए है एर पोलुशन का जो प्रोग्राम है Center for Science and Environment जो कि परियावरण के ख्षित्र पे काफी कुछ काम करती है संस्था और्गेनाइजेशन उस पर एर पोलुशन के विशशग्य है और डेली बेस्ट है तो डेली की परिस्थिती है उसको उसने काफी नस्दीक से श्टडी किया है वो हमारे साथ आज कुछ महतोपूर्ण बाते शेर करेंगे आपनी साथे अमदावाद थी परियावरण मित्र संस्थाना महेशवाई पंडिया जोडाया चे परियावरण नी सुरक्षा माटे अने परियावरण अवेरनेस माटे सतत प्रवडूत पेवा महेशवाई पंड वर्षो थी आक्षेत्रमा कारियर अच्छे एमनी पासे थी पन आपने अमदावाद सहीत परियावरण नीस्थिती यंगे चर्चा करीशू हमारे साथ डेली AIRTH से अगें मिस्टर रवी कौशिक जुड़े हुए है रवी जी IIT कानपूर बंबे जैसी इंस्टिट्यूशन के साथ नस्दीक से काम कर रहे हैं और एर पोल्यूशन की समस्या के साथ साथ उसका जो समधान है वो कैसे निकाला जा सकता है उनके बारे में भी रवी जी हमसे बहुत कुछ इंट्रेस्टिंग बाते शेर करने वाले है अगें आप सबका स्वागत है मैंश भाई आपने हुँ तमेने इरेन भाई गुजराती छी है पन विवेक जी और रवी जी आजा आपने साथे उपस्तित छे सबसे पहले विवेक जी आपके पास आऊंगा एर पोल्यूशन क्या है और वो कैसे मतलब उसको मेजर किया जाता है सबसे हमारे जो साथ नए दर्शक चुड़े है जिनको अभी यह समस्या क्या है उनके बारे में और कैसे उसको मेजर किया जाते हैं उनकी समझ नहीं है तो थोड़ी एक प्राथमीच समझ से हम बात की शुरूआत करता है समझनी की कि air pollution क्या है और वो कैसे मेजर किया जाता है वी एक जी जी एर पॉलुशन में देखे प्रमुक बात यह है कि हवा में यह तत्व जो होते हैं प्रदूर्शन के तत्व उनकी मात्रा स्वच हवा में नहीं होती है जैसे कि पार्टिकुलेट मैटर इसको हम कहते हैं यह गैसे और पार्टिकुलेट मैटर स्वच वाईव में बहुत कम मात्रा में होती है यह पिर नक के बरापर होती है परन्तु जब वाईव प्रदूर्शन होता है तो यह गाडियों से या इंडस्ट्री से या पावर प्लांट से या कोई भी चीज जलाते हैं जब हम या को इसके लिए मौनेटिक करने के लिए डिवाईस होता है जो की प्रदूर्शन या इंस्टॉल करता है और भी संस्ताय करती है इससे मेजर्मेंट होता है इसका कैसे पता चलता है कि आज आज की हुआ सांस लेने है या जचे लिए क्या है जी इसके लिए क्या है कोई भी प्रदूम्शन के दख्वर होता है उसका एक प्र्शच्राई being याने जो सेफ लेबल जो है ہमारे मेए हम सांस के दोरह ले सकते हैं वो निर्धारित की यह है हेल्थ एक्सपर्स के द्वारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनाइशन के द्वारा और हमारे प्रदुशन नियांतरंग बोर्ड के द्वारा तो जैसे की पार्टिकुलिट मैटर टू पाइंट फाइव है उसकी मात्रा सिक्स्री माक्रोग्राम से अगर ऊपर जाती है तो सेहत कीलिए हानिकार होना चालो होوسकती है इसके साथ ही इंडेक्स भी डवलब किया गया है कि एक स 만들어 लिवर्ट से आगर बहुत ज़्यादा हो गई तो बहुत ज़्यादा हानिका रखया न ह एमर्जनसी या सिवियर लेवल में पहुंच जाती है तो यह ग्रेडिंग की जाती है कि सिहत में क्या दुष्पभाव होगा और किस तरह के लोगों को इसका दुष्पभाव होगा जी जी आप जो इंडेक्स की बात कर रहे है वो एर क्वालिटी इंडेक्स राइट जी जी ए जा तो उसके साफ से हमारे स्टेंडर्स का भी रिविजन भी जारी है तो सकता है कि भविश्यम में यह और भी हो जाएं मेत करने के लिए होना भी चाहिए क्योंकि सेहत के लिहाद से इस्टैंडर्स बनाएं गया है परनितु सवाल ही है कि जो स्टैंडर्ड अभी हैं वो मेत हो रहे तो किया जा सकता है उसको और तो वह एयर जो मेजर्मेंट है रवी जी आपके पास से चाहेंगे कि अभी जो इंडिया के जो हालात है वे डूवी स्टेंड राइट नाव डेली की बात करें या तो फिर जो शुरू में इरेंजी बता रहें कि दो दिन से मुंबे की हवा भी खराब है तो हम कहां खड़ें कंपेर्टू अधर कंट्रीज सबसे पहले मैं जो अपने बिल्कुल स्टार्टिंग वे बात की कि तीम ततो हैं जो बिल्कुल मेसेसरी है हमारे लिए उससे स्टार्ट करना साह माधी क्यों एर पॉल्उशन जो इसना डिफिकल्ट है हम 21 सदी में है आज हम अपने खाने को सानिटाइज कर सकते हैं आज हम अभी भी 21 सदी में भी हम शुद्ध नहीं कर पाएं और डिटोरेट होती जा रही है, तो इसका मीन रीजन यह है, कि जल या कि खाना उसको हम देख सकते हैं, सबसे बड़ी बात हो है, और अगर उसको एक डेफिनिट वॉल्म होती है, उसकी खाना इतना ही रहेगा, वो करें भी इतना है, यह हमेंशा हम दर्वाजे कोलते रहते हैं, तो एक कॉंटिन् वेस्फेरिक इंटरक्शन होती है, वन इस दाए, दूसरा कि वहाँ पर प्रॉब्लम कै कि हम उसको देख नी सकते हैं, तो सब दिल्ली की आवाद इसले हैं क्या हम यह पर देख सकते हैं, ले जैसे मुंबई की बात कर रहे हैं, और अभी एक इंडेक्स आया था, जस्ट पांचे दिन पहले, उसमें टॉप 10 में से शायर तीन से चार सिटी इंडिया की थी, हां मुंबई की उसमें से एक था, तो इन तरम्स ओ एर पोलुशन, डेफिनितली इंडिया में बहुत जादा तक्नुकी सोल्यूशन लानुकी जरूरत है, भहत जादा पॉलिशी और टिक्नॉलिजी सोल्यूशन एज पॉलिशी दोलों प्रेवेंटिव एज़ एज एग्रेसिव लिजर्स की जरूरत है तमारी पासे जाणवा मागिश के समस्यावनी वातों आपणे करिये छिये, तमारू काम चे एडवोकसी अने टूर्स अवेर्नेस नू, जया सुदिये में तमारी कामगीरी जोई छे परियावरण मित्रनी, एर कोलिटी बाबते आपणे तिया लोकों मां सभांता केटली छे मैश भाई तमारे समले शकाओ है कितन बाई या विलकुल समले चाए है अने आर ये गेटिंग माई ओई येस येस ये गेटिंग मैं अमनतल मोरिय आ पनो आपार आने तमांची वात करें के सभांता आओ छे पर गणिव खदे एर पॉलिशन ना केस मां के हुछे को मारा हात म आपना भारत ना आर्टिकल एकावन मा लख्यू शे के दरेक नागरिक नी फरस्ट छे के पोतानों परिया और जालवू I mean it is a duty of the all citizens of India that they have to maintain their environment लेकिन यह मेरे हाथ मेरे जैसे कि में बात बताओ कि if एमदाबाद में public transport system अच्छी नहीं है देल्ली में अच्छी नहीं है तो मे में मेरा टू वीलर एक फोर वीलर निके निकलूंगा अधरवाइस मेरी पहुंच पाऊंगा दूसरी बात है में अपने तो मास्क शायद लगाऊंगा दूसरा कुछ करूंगा लेकिन एक तो फिर अवेर्जनेस की बात यह है कि आपने आपने शुरू में बोला कि हवा पान अब यह जो मशिन करने के लिए पूर एर क्वालिटी है सब लिखा है फिर हम करके हमको तो काम पे जाना ही है तो अब यह काफी है लेकिन अब यह साथ साथ जो पॉलिसी चेंज होना चाहिए वो नहीं है आज भी पब्लीक ट्रांसपर्ट सिस्टम इस वेरी पूर एक्रॉस कंट्री और अभी जो वर्ल्ड एर क्वालिटी रिपोर्ट वेंटी ट्वेंटी काया इसमें पचास से सबसे ज्यादा प्रदूशित ले गया है फॉर्चुनित अब एमोंग फिप्टी थर्टी पाइट्स आ थर्टी फाइव साथ इंडियन सिटी डेली इवन एम्दामाद तो यह जो स्थिती है बहुत नाजुक है तो एर पोलिशन के लिए अब सभानता तो है क्योंकि वह लैबोरेट्री के जरुवत नहीं है एर कॉली बता की इंडेक्स की बात की हम और प्यम टैन की भी बात कर लेकिन मेरा नाक मेरा गला मेरी आंक इतनी पावफ्ट है कि वह ब तो सभानता तो है लोगों को कि हवा गंधी चल रही है हमको कॉफिंग हो रहा है हमको कॉल हो रही है सवाल यह है कि हाव टू डिल विध इस इस इसू ओके जी हाव तो डिली में यह काफी सालों से यह पाया गया है स्टबल बर्निंग एक इस्टबल बर्निंग जो है काफी सारा पॉलिटिक्स भी उसके उपर ओल रहा है दिली गवर्मेंट और पंजाब हर्याना गवर्मेंट के बीच में तो एक्जिक यह हर टाइम दिली क्यों इतना हाइलाइट होता है पॉलूशन के लिए एर काम कंडिशन कहते हैं कि इस्तिर हो जाती है हुआ और उसमें आके दिली का खुद का प्रोदूशन एक तो बहुत जादा है और पंजाब हर्यान में जब क्रॉप रैसिड्यू बर्निंग या पराली जब जलाई जाती है तो यह हार्वेस्टिंग सीजन के बाइद यह भी द सोचना होगा कि बाकी जो प्रोदूशन है सेवेंटी पर्संट जो है वो कि दिली शहर का है यह आसपास के छेतन ने का है तो एक तरह से चुकि वीजीबिलीटिटी भी वीजीबिलीटी हावा मतलत दिखती है अपाईद़ दिखने लगता है तो एक लोग के अंदर और एक वह चेतना आती है कि वाई प्रदूशन बहुत जादा हो गया है और एर कौलिटी इंडेक्स एक अच्छी बात है कि जो की चालू हुआ है जिसे वह सेहत में क्या दुश्पवाव होंगे ये भी बताता है तो सीवियर जैसे हो गया याने वह सेहत मन लोगों के लिए भी नुक स्टेडी में ये भी आये पूरा इंडो गैंजेटिक प्लेन जो है वहां के सारे शहरी प्रदूश्चित होते हैं परन्तु वहां इतनी आवाज नहीं उठती है मेडिया भी उतना नहीं जाता है चुकि ये कैपिटल है इसलिए इसके आवाज ज्यादा उठती है या दिकाय अधर में फेक्टर्स रवी कि एर पॉल्यूशन के लिए स्या क्योंकि जब बात दिली की आती है तो फार्मर्स पे ब्लेमिंग शुरू जाती है और फिर ब्लेम गेम शुरू हो जाती है और चर्चा वहीं की वहीं रह जाती है कोई समधान के बारे में सोचता नहीं है लेकि जाना चाहूंगा अगें रवी जी एक रिक्वेश्ट है थोड़ा आवाज थोड़ा ओका वोल्यूम का मारा है यह प्ली इस अभी अच्छा है कि येस येस बड़ गो तो मुच इन मुच डीपर सेंस और क्या एर पॉल्यूटेंट्स क्या होते है तो सबसे पहले दो ही आए जाते हैं जो बहर ही नीचे गर जाते हैं जो चोटे जाते करते हैं तरहिए क कि जो अब यरह He'll गैसे में जैसे विवेक सर बता रहे थे कि नॉक्स, सॉक्स, सियो वगएरा ओजोन यह सब आ जाता है उसके बाद पार्टिकल्स के अंदर दो चीजी जैसे अभी मैंने बूला एक डस्ट वगएरा दूसरा अब दोनों के अलग-अलग कॉजिस होते हैं माइक्र ओर्गनिजम से कोविट जैसे है तो क्यू फैल रहे हैं जो ड्रांस्मिटेड वाया एयर सर्फेस ट्रांस्मिशन इस वेरी रेर ऐसा ड्रांस्ट एक्टिरिया वगएरा होगा तो वहां से हमें कॉमन कोल्ड टीवी कोवि से करीं हो सकती है कि उसे पाल्टी कुछिए सेग क्या धृट इस लिए अजले प्या गलता है तो पीमशण जो होता है वो लंगस के अंदर जाता है और अपर लंग्स में सेटल होता है तो उसे हमारी breathing capacity कम होती है पीएम 2.5 क्या होते है वो deeper into the lungs चला जाता है और अंदर जो हम डाइग्राम पड़ते थे उसमें और अंदर जा जाते है इसले और ज्यादा उसको like harmful बोला जाता है तो और ज्यादा हमारी breathing rate breathing capacity कम कर देते लंगी capacity कम करते जिसकी वज़े से हमें pulmonary disease ह होती हैं दूसरा heart related disease हो जाती है और irritation वगेरा जैसे सर बोल रहे हैं वो तो होता ही होता है वो तो एक sensory organs की वज़े से हो जाता है अब PM1 is something I'm sure we wake sir would be an expert on this PM1 first world countries में जैसे USA वगेरा यहां पर बहुत जादा उस पर focus किया जा रहा है क्यूंकि PM1 जितने particles जो होते हैं वो हमारे lungs के अंदर जाके bloodstream में मिल जाते हैं तो directly हमारा bloodstream में मिल जाते तो उससे बहुत ही जादा लुकसान हो सकता है और अगें PM 2.5 PM 10 वगेरा एक बहुत बड़ में PM 2.5 जैसे अगर में एक एक्जामपल जो तो PM 2.5 का मतलब होते है पार्टिकुलेट मैटर 2.5 2.5 होते हैं माइक्रो मीटर्स में बहुत छोटा साइज होते हैं उससे जितने भी छोटे पार्टिकल्स हैं उसका अगर हम वेट करें पर मीटर क्यूब और वाल्यूम तो ज क्यूब के रूम में है और लेट से अगर PM 2.5 हजार माइक्रो ग्राम्स पर मीटर क्यूब बताया गया है इसका मतलब है कि जब आप उस अपने रूम 100 मीटर क्यूब जो कि एक बड़े ड्रॉइंग रूम के बराबर होता है उसमें से आप सारे PM 2.5 और उसे छोटे पार्ट में जाएगा जब आप महां पर सास ले रहे होंगे तो इसले बहुत ही जादा प्रॉब्लम क्रियेट करता है बहुत ही जादा हामफुल होता है PM 2.5 10 PM 1 अभी नाव मूविंग टू यॉर कोशन आप पिलीज कोशन डिविट करेंगे फिर से मैं पूछता था कि जब भी डेल क्रेकर्स की बात आती है फिर वो बात पुरे पुरा अलग मोड ले लेती है कि हमारे त्योहर में क्यों सोशल डिसकेशन चुरू हो जाता है इवन सुप्रीम कोड को भी इंटर्वीन करवन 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 मैं पूछना चाहता हूं कि यस कि और कौन-कौन से रीजन है मतलब तो दिल्ली में आई थिंक बेस्ट पबिक ट्रांसपोर्ट एवलेबल है आज के टाइम पे पूरे इंडिया में बट सिल एर पोलिशन की जो हालत है वो बहुत जादा सीवियर है राइट यह इसमें से एक जो बहुत कॉमन पीजन है वो यह होता है कि जब भी हमारे वेकल्स स्क्राइबल करते हैं रोड पे तो जो डस्ट होती है रोड पे वो अगें री सस्पेंड हो जाती है हवा में दुबारा क्योंकि गवर्मिंट ने देखे इतने जादा किया कि तंदूर बंद गर दिये ठीक है कंस्रक्शन एक्टिविटी बंद गर दी उसके बाद जो डेली सिंपल जो चीज होते हैं कि अगर वेकल्स फैवल कर रहे है रोड पे तो री सस्पेंशन होता है जो सेटल डस्त है उसका जो कि मुझे लगता है कि काफी बड़ा फैक्टर जो हम इग्नोर कर जाते हैं तो इससे बहुत ईजी ऑप्शन इसका पर एक्जांपल हो सकते है कि अ उसके अलावा जो दूसरे पॉलिटेंट्स जो होते हैं वो घर में जैसे क्योंकि इसलिए हमने फिर सी एंजी वगएरा जो वेकल्स वेकलर एमिशन है एक तो वह हुआ बट अभी सी एंजी वगएरा बहुत जादा यहां पर इलेक्टर पीकल्स को इसलिए पॉलिसी में मही इसलिए की काम कंडिशन सब्सक्राइब तो हवा वहां पर ज्यादा मूव नहीं करती हैं जाद तर जो भी डस्ट वगएर और नीचे ही रह जाता है एक मॉस्फेरिक साइंस में एक लाप्स रेट का कॉंसेप्ट होते है वो एक काइंड ओफ सीलिंग बना देता है मतलब टे जाता है मुंबई जैसा शहर जैसे है तो वहां पर एर क्वलिटी बुरिय लिकें फील नहीं होते क्योंकि फ्लश आउट हो जाते है ओशन करेंट जो आते हैं यहां पर क्या होते हैं सब कुछ यहीं पर होता रहता है होता रहता है यह बहुत-बड़ा प्रॉब्लम है जोग बर्दिंग मतलब जो खेत में पराली जलाते हैं फोर्टी परसंट लाश्ट बात आई थी लाश्टियर तक कि चालीस परसंट पॉलिशन दिल्ली में उसकी वज़े से खलता है अभी सुप्रीम कोट के अंदर सेंटरल गवर्मेंट ने बोला यह चार से दस परसंट है मतलब फिर में रीजन क्या है वहेकशिलर पॉलिशन है इंडुस्ट्रियल पॉलिशन है यह क्ली वजे क्या है हर साल यह क्यों रिपीटेडली यह हो रहा है यह लोग दिल्ली के है और इवन फॉर्मिला लगाई थी केजरिवाल की सरकाल ने दो-तीन साल पहले कि लेकिन कुछ इंपेक्ट नहीं हुआ शायद ठीक दंग से इंप्लिमेंट नहीं हुआ इसलिए इंपेक्ट नहीं हुआ तो क्या वज़े क्या है एक्जेक्ली रूट कॉस जी इसका यही है कि दिल्ली का बेसलाइन जो याना आप कहाएं कि बेस पॉलिशन लेबल जो है वो हमेशा हाई रहता है थूड़ी कमी होती है परन्तु यह काफी हाई रहता है उसके बाद ठंड के मौसम में हवास अगन हो जाती है पैल नहीं पाती है और प्रदूर्शन आके जमा हो जाता है शहर का खुद का और आसपास के छेत्रों का तो कोर्ट में भी यह बात गई थी कि कितना ज़्यादा होता है तो अगर आप साल भर का उसत लेंगे तो नैचरलिली इसका रेशियो कम आएगा परन्तु कुछ दिनों का अगर आप अबरेज लेंगे मान लिजे दो हकते का जो इससमें प्रॉब्लम होता है उस समय इसका रेशियो बहुत जादा हो जाएगा अबरेज में मतलब जो पराली जलाई जाती है उसका पराली जलाई जाती है कॉंट्रिबूशन उसका पी-म 2.5 में जैसे मैं पता रहा था आपको तीन तारिक तीन नौवंबर से लेके तेरह नौवंबर का अगर आप डिटर देखेंगे तो 25 से वह 48 परसंत तक गया है उसके बाद वह कम होके करीबन 25 से फिर 12 अभी और कम हो गया है तो एक तो हवा की दिशा अगर पंजाब हर्यान से इधर है दिल्ली की दिल्ली के तरफ और यहां की इस्तिती अगर ऐसी है कि वो वेंटिलिशन नहीं हो पा रहा है तो आके यह जमा हो जाती है तो यह दो हफ्ते का एपिसोडिक प्रॉब्लम है जैसे डिवाली होती है एपिसोडिक इवेंट होता है एकदम से हवा बहु ज़्यादा प्रतूश्चत हो जाती है परन्तु साल भर कंसिस्टेंट सॉर्स जिसको हम कहते हैं कि लगातार बने रहते हैं उसमें वेहिकल इंडस्ट्रीज पाव प्लांट्स ब्रिक इन्ष इन्ट के बट्टे जो होते हैं और गार्वेज बड़निंग भी एक समसी है गार्वेज मैनेजमेंट इंडस्ट्रियल वेस्ट बड़निंग तो कई छोटे- रहें कि ओडिन इवन या ऐसे फॉर्मुले सिर्फ दिल्ली के फ्लीट में अगर हम लगाएं पर ना हो और पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट अबलेबल नहों तो और इन्ट इवन करके भी क्या पायदा है तो पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट की उपलब्दता जो है प्लेट्र हो यह बस उसकी उपलब्दता और क्वालिटी बहुत इंप्रूब्ड होनी होगी तब जाके लोग इसको इसको इस्तेमाल करेंगे और इंडस्टी डेफिन अपोने चेंगे इसके बारे में एक और अच्छा पॉइंट जो एक स्टडी में पाया गया था कि हम सोच रहे थे कि एक हम बनाएंगे तो लोग अपने वेकल्स को छोड़ के और इसमें चले जाएंगे थो मदल्द फॉईलर्स एन्वार्स को छोड़ के में चले जाएंगे और जाद तर यह उपाया गया था इस वह ब्री इंटरस्टिंग कि जो बस वाले जो लोग ते ना उटी बेश तो पूछिए के अम्दावाद में आप बेठा छो अम्दावाद में तो पब्लिक ट्रांस्पोर्ट नी सुविधा पन अपकोर्स दिल्ली मुंबई जेकली अम्दावाद नी स्थिती खरेखर सारी चे के नती भूख स्राइब करें आपे रिस्पेक्ट डेली आएकन से के पुड़ी बहुत अच्छे लेकिन हर बार नवेंबर महिना जब आता है डिसेंबर महिना आता है तब जो एर क्वालिटी जो इंडेक्स होता है टूपोइंट फाइव की बात की एट नपीम पूर होती है और बार एडवाईजरी लगानी परती है कि बूटे लोग और बच्चे लोग बाहर ना निकले तो इतने वह तो अच्छे तो नहीं है कंपेर टू देरी विकन से लिटल बेटर बट अच्छे लिए आपने जो बताया है पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात करो लाल बस जो बोलते थे अच्छे जब मैं स्टूरेंट था नाइंटी टू की यर की बात कर ला हूं एहमदाबाद की पॉप्यूलेशन सोला लाग थे और तब और देन नाइन हंड़ेश की बस थे आज आज बुरूह दंदाबाद में सिक्टिफाइव लेक पॉप्यूलेशन है और मुझे मोहत शर पॉप्यूलेशन है और में दूसरी बात प्याता हूं जो हिरेन बही ने सवाल उठाया श्टडी का सवाल उठाया कि वही कोई 40% बोलते हैं लेकिन भारा सरकानी बोला कि 400% खेड़ूतों की परागी वजह से बाता है दिलार्सेंट जर्डल का रिपोर्टा दोहजार उन्न इसका उसने बोला है कि देश में 16 से ज्यादा लाख लोग एर पॉलिशन की वजह के मर गये और गुजरात निवाद करिए आपने केतन भाई तो एम को शेंटा सी एजान 891 लोग को मर्या हवे आ राज सवा मां आठ फेबरू आरी 2020 सवाल करवा मां आवे हो एम के एर पॉलि पर नथी आवतार के हवा प्रदूशर्थी केवा प्रकाना रोग थाए जने केला रोको मर्या शे एले हिरेन भाई आपे जे सवाल करें ये सवाल बहुँ वाजिब छे के साइंटिफिक वे मां आपने लडी करवो जुई है लडी एटले नदी करता कि आपने जे केतन भाई पहला वाद करी कि वाज दिरिवाद राजकिय कावा दावा इक बिजा अपर आक्षे प्रति आक्षे करो राजपर सेंग्र सरकान निशपर छे एवा आक्षे को करवा शे खिड़ुतों पराडी जलावे शे टल्याम थाई शे अथ्वा तो लोको ठुला थाई शे खरेकर न बनावो जुए अने थाई आपने क्लाइमेट चेंज मां पैरिस एग्रिमेंट मां चौकस नेशनल इंटमिनेशन मां वातों मुकी शे पर आपने जोने स्टडी न थी पूर्तों अने स्टड़ करो जुए अने स्टड़ी करवा थी शारों बन्से वह लागे शे जी विवेक महेश भाई जो बात कही अभी कि ऐसा कोई स्टड़ी नहीं हुआ है तो अभी तीन-चार दिन पहले जब यह दिल्ली की बाते चल रही थी बहुत एक डब्ली एच ने एक रिपोर्ट निकाला है और पर्टिकलरली यूरोपियन एक एजनसी जो है यूरोपियन एर्वाइन और इलमेंटस भी होते हैं काफी सारी लंग्स रीलेटेड आगि निया सास देने की और काफी सारी बिमरी होती है कितने लोग ऐसा कोई भी स्टडी बगेरा पाइलोट प्रोजेक्ट भी ऐसा कुछ हुआ है जी जी स्टडी काफी हुई है और एवन एक्सपोस्ट ग्रूप्स जो होते हैं उनके उपर भी स्टडीज हुई हैं जैसे कुछ लोग का पेशा की वज़े से वह हमें से रोड में हो रिसेंच इस्टिटूट उन्होंने ये देखा कि सुंदर्बन और दिल्ली के बच्चों को कंपेर करके देखा तो उन्होंने पाया कि दिल्ली के जो बच्चे हैं इस्कूल को इंग किट्स बारह जार बच्चों का सर्वे किया उनमें इस्पाइरोमेट्री याने लंग फॉंक्शन लंग हमारे लंग की चमता सांस लेने और छोड़ने की क्या है तो उन्होंने पाया कि ये कम पाई गई पैतालिस प्रतिसत बच्चों में दिल्ली में और पारत में डॉक्टर्स ने बहुत सारी स्टडीज की है डॉक्टर्स चुकि जो रेस्परिटरी एक्सपर्ट्स होते हैं उन्होंने उप्जर्वेशन करके ये स्टडीज की है तो आंक्रे उपलब्द हैं मुद्दा यह है कि हमें इसके दुस्परभाव को आप कोविद से भ जिरुरत है इस दिशा में जी सही बात कही अविवेग ची आपने की समस्या तो है मतलब उसका स्टडी में कुछ अंतर हो सकता है किसी ने यह स्टडी कियो किसी ने यह स्टडी कियो प्रॉब्लम एक्जिस्ट वी ओल नो थैट राइट और सिवियर है यह से महीश सर बोल रहे थे कि वेकल्स की जैसे बात कर रहे थे कि नम्रों वेकल्स बढ़ रहे हैं तो चैंदावाद में शाहिद इतने नहीं बड़े लिकिन देर इस अपॉंसट अगें कॉल्ड जो पॉल्यूशन निकालते हो बहुत कम हो चुगा है बहुत जादा कम हो चुगा है हम कैटलेटिक कनवर्टर वगरा यूज करने लग गया है तो एडवांस्मेंट हो ए टेक्नोलीजी में जिसके वज़े रिदक्शन हो रहे है पर यूनिट एमिशन में लेकिन लोग इतने आपको भी ब्लेम करना चाहिए हम किसी और को सिर्फ फार्मर्स को ब्लेम नहीं कर सब्सक्राइब होता है और दूसरा पॉइंट सर जैसे हम डिसकस कर रहे थे अबाउट स्टडीज और तो स्टडीज वगेरा में एक बहुत बहुत बढ़िया जो कॉंसेट है डाट इसकॉल दो सब्सक्राइब जो चाहिए हुआ है तो उसमें क्या होता है जैसे हम किदर भी एक बनिसेज करते हैं कि यहा पे जो हवा है उस केमिकल आलिसस करेंगे हैं उसका कि यहां पे जो पॉलिटेंट्स वगेरा पाये गए हैं क्या वह फ्लाय एश वगेरा है उसमें मतलब अगर तो ऐसे ऐसे वह सकता है कि इस तरह के एड जाते है उसी इसलिए को बूल पा रहे हैं कि 4% 10% 25% फार्मर वाला ऐसे सोर्स अपोशेंट पंड मिंथर्ड उस कि जाते हैं हाला कि लेकिन इसमें प्रॉब्लम यह सबसे बड़ी जो होती है प्रवाइबलेट कि जो एर पॉलिशन नहीं पहले बात करना था गोईंग इंटो बेसिक्स ओफ इट कि इत्ता ज़्यादा लोकला इस फेनॉमेनन है कि मालीजे आप यहां पे वह टेस्ट कर रहे हैं वह अपनी प्लेट्स और लगा के और साथ ही में अगर एक वह चला गया मा मालीजे दूसरा कहीं पर आपने यही टेस्टिंग कर रहे हैं कोई वहां पर आपके सिग्रेट पीने लग जया तो वह पूरा का पूरा आपका जो जो आनलेसिस है वह बिल्कुल चेंग रहे हैं बहुत ज़्यादा लोकला इस फेनॉमेनन इसी वजए से हम एक बहुत रिलेटेड कि एक पर्टिकलोर सालेंज पर एक पर्टिकलोर कंक्लूजन पर हम नहीं पहुचवा रहेंगे जी बिलकुल सही बात है लेकिन ज्यादा तर जब हमें पता है कि दीजार्द फेक्टर्स कि कितने इतने फेक्टर्स हैं जी मैश्वई कितने बाई कोवीड जे लोकडाउन थे हमाती गणू जो लोकडाउन हुआ कोवीड की जरी इसमें जे काफी सिखने को मिला जैसे हां हुँ एज वात उपर आऊँ छो आपने एज वात उपर जहिए किये जी जी आए ले पूछ वात करतो तो कि आपने पहला लोकडाउन मा आपने बद्धा जानी यह ची एक न्यूज एवा चम क्या के जेने एर पोल्यूशन नी स्थिती उपर आखा भारत नू ध्यान के अंद्रेट केरून ए तू जलंधर नी टेरेस पर थी जलंधर नी पहली टेरेस पर थी हिमालेया ना पेलिवार हिमालेयन परवत माला ना दर्शन थाई एटले एटली स्वच्छ हुवा तिने आखा देश मा ए तस्वीर खुब प्रसिद्ध थाई सोशल मेडियामा खुब फेला यूने आखी बात चोक्की हुवा अने एर पोल्यूशन नी स्थित लेकिन ये तो संभव नहीं कि एर कॉलिटी क्लीन करने के लिए हम सब एक्टिविटीज बंद कर दें इंडस्टियल एक्टिविटी रोड पे वहां चलाना घर से बाहर नहीं निकलना ये सब चीजे तो हम बंतों नहीं कर सकते तो इसका समाधान क्या है हम समस्या देख रहे हैं लेकिन उसके समाधान क्या है एक नया कॉंसेप्ट इस समय ऐसा आया था कि वर्क प्रोम होम कल्चर को यदि बढ़ावा दिया जाए मतला अभी जो वर्क पोर्स पूरा 100% प्री कोबीड कर से बाहर निकलता था उसको यदि हम 50, 60, 70% तक लाए तो जो रोड पे जो एक्टिविटीज हो रही है उसमें काफी कमी होगी और कुछ लोग ऐसा बता रहे हैं ठीकि इन से हम एर को पोल्यूशन की समस्या को कॉंबेट कर सकते हैं ड़स इट रियली हेल्प विएक जी? जी इसमें या टेली वर्किंग या जैसे कि हर दिन मेरे खाल से हर जौब प्रोफाइल के हिसाब से या जौब की जरुवतों की साब से हर व्यक्ति हर दिन ऑफिस जाने की जरुवत नहीं पड़ती है घर से भी कर सकता है और टेक्नलोजी चुकि आज चुकि है कि लोग कनेक हो रहा है कोई तब तो बात समझ में आती है परन्तु सिर्फ एक जो कस्टम बन गया है कि हम जाना ही है तो उस कस्टम पुराने कस्टम को भी हमें सोचना होगा कैसे चेंज कर सकते हैं और दूसरा स्टैगर टाइमिंग याना जिसमें एक ही वक्त में सारे लोग ना नकिले ताकि कंजेशन हो जाए ऑफिस की सीमा मतलब समय सीमा जो है वो अलग-अलग कर दी जाए तो लोग अलग-अलग समय में निकले वो भी एक जरिया है यह नए तरीके हैं परन्तु कोविद ने हमें सिखा दिया है कि यह इस तरह से भी संभव है तो मेरे खाल से इसको बढ़ा यह अप यह अप यह अप अपे शर्ण वाति हम एंदाबाद में की बात करें तो मेरे टारेस्ट पर से में जो डॉब्स रखते और इजरा रविश्वाद में नग्स जो कराम हो जाते है उससे टी में हुई हुई और लोग माग ए है और वही टाइम में सभी क्लिनिक बंद थे पुरे देश में और वाइस की वज़र जो क्लिनिक और से चालू थे इवन तो आपने देखा होगा कि बहुत केसिस कम हो गये थे की वज़र से यह जो हो रहा है वह ज्यादा होएं नमबर टू यहां को देखा की बात है हम उसको अलग तरी के से देख रहे हैं मैंने युनाइटेट नेशन में भी वह जो हमें वादे किये हैं इसमें स्वालीड वेस्ट को भूल गया है स्वालीड वेस्ट से भी काफी बर्णिंग होता है मिथेन भी जलता है पूरी ट्वेंटीफोर अवर्ड जो डंब साइड है वो जलती रहती है और प्रॉलेशन होता है आपने देखा होगा कोवीड मे में अंदाबाद की बात करूं तो करीबन फोटी थाउजन टन पर डे स्वालीड वेस्ट होता है अब कोवीड के जम्याने में जो लॉक डाउन था तो पचास टका वो कम हो गया था अब हमने खाना पिना छोड़ नहीं दिया था लेकिन जो मारे प्रैक्टिस थी जैसे कि हम हम बूफे सिस्टम से खाते हैं हम पार्टिया करते हैं हम मेरे से में जाते हैं और जितना जो हम विष्ट करते हैं ठूंद ऑ हम लेके लिए तना चैनिये था हूं लितने लेते थे तो यज जो हमारी लाइफट rap बनिटme की हम यह बदूपाया है घ्रत में थी वापस लाने की काफी आवश्यक्ता में देख रहा हूं एक ना लड़ने के जी रवी जी समस्या की बात हुई जैसे वर्क प्रोम होम कल्चर को बढ़ावा दे या मैश्वाई जिस तरह से बता रहे हमारी लाइफस्टाइल में कुछ बढ़लाव जो कोविड ने हमें सिखाए उससे कुछ हद तक हम समस्या के कॉमबेट कर सकते हैं आप टेक्नोलोजी के शेत्र से आते हैं टेक्नोलोजी किस तरह से हमें इस समस्या को यानि मतलब कोई समाधान आगे है इस समस्या का टेक्नोलोजी के जरिए तुसर आप जैसे बोलें कि आक्टिव और पैसिव तो एक तो जो एक्टिव सॉल्यूशन है वो काफी कम है बहुत ही लिमिटेड है अगे चालेंज भी कि एर है इसा सब्जेक्ट तो अभी जैसे डेली में स्मॉक टावर लगा उसके अगर आप आसपास जाएंगे और वहां पी एर कॉलिटी भी चेक होती है तो काफी अच्छा आप एर कॉलिटी है कुछ चेक भी करके आया हूं जबकि उससे आप थोड़ा और दू जाएंगे तो एर कॉलिटी ड्रॉप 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 उती रहती है तो लेकिन अगे उसे बहुत जादे एक्स्टेंसियों आपको पैसा लगाना पड़ता है उसे चोटे से एरिया क को बढ़ने के लिए यह चालेंज है एक टेक्नोलोजी इस पर हम काम कर रहे थे वह था कि क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं कि जो जैसे वेस्ट वाटर निकल रहे है नौट पर्टिकलर लिगला पानी लेकिन जैसे रीसेट वोटर होता है हमारा जैसे कि जो हमारा पानी हवा में पर आप यह थे निकलते हैं कंडेंज वोटर प्रम एसी रीसाइकल बोटर फाम इंडस्ट्रीज यह हम उसको यूज कर सकते हैं तू एर पोलुटेंट्स इंट इंट एट एंड पिर उसको हम रेनेज के सारे सीवेज वगरा में बहादे जो कि वैसे भी जाने थे तो हमने ए एक कॉन्फरेंस एग्जिबिशन करवाय था एक डेली में वेर आई रिप्रेजेंटेड आइट पॉंबे एंड वहां पर अबलब इट वस्रेली एप्रीशेटेटेटेड एंड लुकिंग परवड कि उसको हम कैसे अब डूसरे लाग स्केल पे इंप्लिमेंट करके देख स अब इसके बाद विच कैन बी इंप्लिमेंटेड इन आउट वर्ष एक और जो सॉलीशन नहीं है कि हम स्प्रिंखल करें वाटर को बाहर कि हवा में जैसे अभी यूजबी आ जा रहे कि पहार स्प्रिंखल कि जा रहे हैं जिसे डस्ट भी बैट जाती है और जो आसपस हवा बादि कुमार करना चाहिए वो еще grow फॉर्पमें जो गेशन को सबस्क्राइक क्योंटेड वेट यूजबी यूजबंगी इस वोर्थ इट जितना भी उसमें पावर कंजम्शन वगरा होता है इट इस वर्थ हमें करना चाहिए वो उसके बाद हमारा इंडोर की जैसे बात आजाती है इंडोर में हमारे पास सारी प्रॉब्लम में बैक्टिरिया वगरा ग्रोथ होती है जहां पर दिखता रहते हैं तो अब दूल उती हो हवा में उठ जाते है दुवारा से और वी उसी भी ओते हैं वालिटेल और गानिक कंपाॉंट्स भी होते हैं जैसे यह पेंट वगरा सब तो यह जो कि सीधा जाके ग्यासे उती है तो खूंसे मिलते हैं तो वह प्रॉब्लम क्रीट करते हैं आउट्डोर क तो बहुत अच्छे एर तो बहुत अच्छे होई थी लेकिन हमें तब समझ आया कि एक और प्रॉब्लम है जो कि है एर्बॉन डिजीज रांसमिशन लोग तब हाँ पहां पर बहुत जादा झाया कि एर्बॉन डिजीज रांसमिशन एक बहुत बड़ा इस्यू और शायद से सौल किया जाना चाहिए तो उस टाइम पर हमने हम विकॉस आफ डाट डोमीन नॉलेज जो हमें है वाइटी बांबे नाइटी कानफुल के साथ मिलके हमने यह यह कोशिश की कि एसी टेक्नोलीजी डेवलप की जो कि दोनों प्रॉब्लम को सौल कर सके इंडोर्स में जो कि एर पॉलिशन और एर बांड डिजीज ट्रांस्मेशन है अभी कोई भी जैसे एर प्यूरिफायर आपने रखा है अपने लेटसे घर में रखा हुआ है तो जो भी प्याथूजिंस वगरा जर्म्स वगरा होंगे वो आपके एर प्यूरिफायर के अंदर आके सेटल हो जाए से वो री सस्पेंट भी गर सकते हैं उसके आरांड थी और यह है यह ड्री आपको जो जो जर्म तरह वड़ा से हवा ने चले हो आपको इंफेक्ट कर सकते हैं दूबारा से तो इसी को ध्यान में रखते हैं हमने जो नई टिक्नोलिज जो बना रे हैं A.I.C. पांगल को ऑव आपके पास अप्रिकानपूर और आएसी बैंगलोर के साथ मिलके विए वर्किम अठिव एक्टिव सॉलुशन ओप एक राइट जाओ जाओ और कोई कंट्रीज में एसे कोई एक मेक्सिको सीटी का काफी दफे एक्जम्पल दिया जाता है कि मेक्सिको सीटी वज तो लेक टली पॉलुशन के इसाफ से तो उन्हें कुछ सॉलुशन निकाले पीछले 20-30 सालों में तो ऐसा और कोई जगा पैसे कोई सॉलुशन आए हैं कि एर पॉलुशन कम हुआ हो ऐसे कोई एक्जम्पल हैं आपके पास जी इसमें काफी कंट्रीज ने काम किया है पहले तो यह स्मॉक परियेट्स लंडन में सुरुवात हुई थी फिर पैंसेन वेली हमें सुरुवात इसमॉक पोटो केमिकल इसमॉक पाया गया था वहां हाल में एक्जम्पल है बीजिंग का मेक्सिको का जैसे आपने बताया है कई चेत्रों ने आइडेंटिफाय किया कि इसको और इजिनल ल हम बोलते हैं उसको हम लेके अगर हम इस्ट्रॉंग मैंस नहीं लेंगे और दूसरा परिवर्तन भी होना चाहिए रेगुलेशन इंप्लिमेंटेशन में जो छेत्र ज्यादा ससेप्टिबल है याना ज्यादा प्रभावित हो सकते हैं यह पॉलुशन से वहां नियम और भी स रते रहते हैं प्रदूशन अब जैसे पाव प्लांट के स्टैंडर्ड डिले कर दिये गा है परन्तु आप पैनल्टी का स्ट्रॉक्शर हमने कैल्कुलेट करके देखा कि जो पैनल्टी दे के वो रह सकते हैं उनको कॉस्ट अप्लाइंस ज्यादा पढ़ रहा है उनको पैन सब्सक्राइब कि पहले पॉल्यूटर्स पे प्रेंसिबल थे लेकिन अब अब कैसा है इस तरीके से पेंड पॉल्यूट यह हो गया है जैसे कि ने भी एन्वामेंटल डैमेज कॉम्पेसिशन की बात किये तो पैसा है और हो जाता है अब मैंने बात दूसरी है है डी फॉरेस्ट से हमारा कार्बन सिंक होता है अंडेट डेसों ने एग्रिमेंट किया है कि 2030 तक वो डी फॉरेस्ट अब मेरे एंडे निकालते हैं कि भी फॉरेस्ट वेल्यू गिनो और फिर जो कैमपा फंड है इसमें आप सामिल करो लेकिन कैमपा फंड का जो है मैं में मोल रहा हूँ कि अभी उसमार पैसा का युजरी होता है तो चंगल कर रहे है हवा प्रदूर же कर रहे हैं लेकिन जो मात हैं कि हम ट्रियुवर बैरेUNG तो इसमें ट्रीऴुर्ट यहाल छाम कamentsता है अभी जो एकनल हैं हो यह न स्यॵ्य आटीक कि जी आपने सही बोला डी फोरेस्टेशन मतला हमारा जो ओवरोल फोरेस्ट कवर है अगें वो इरेन भाई ये पन आपने घणी वर जोई चे के ए डीबेटेबल इस्चुज चे कानके गावर्मेंट फिगर्स फोरेस्ट कवर नी बावद मा काई के चे एक्चुल फोरेस्ट कवर के टलू चे अने बीजु के वियां वी केंनोट आई मीन स्टॉप अर्बनाइजेशन जिस तरह से मतलब लोगों की डिमांड बढ रही है सडके बनानी है इंडस्टीज को तो भी केंनोट स्टॉप देट अक्टिविटीज लेकिन इसमें एक सबसे बड़ा विलन एक दूसरा है पावर प्लांट हाव मच पावर प्लांट प्लेयर रोल विवेक जी अगेन आपके पास आऊंगा कि यह पावर प्लांट हम क्लीन एनरजी की बात करते हैं लेकिन वह बड़ा लंभा गोल है अभी आज की दिन से भी पावर प्लांट का कितना रोल है यह पावर प्लांट का कान्टिबिशन पाफी ज्यादा हो जाता है अगर शहर के अंदर है वह पर उनका प्रोल का इस्तेमाल बहुत बढ़ता जा रहा है और कोई जरिया नहीं है गैस-काक इ हुआ है दिल्ली में तो हमने मतलब एक देखिए कि कोल बेस पाव प्लांट हटा दियेगा है गास बेसली अलाउड है परन्तों एंसिया चेत्र में भी है पाव प्लांट पुरदेश भर में प्रदूशन करते हैं परन्तों इनके स्टैंडर्स जो है हम टाइट नहीं कर रहे है लगाता है जैसे गाड़ियों में हम देखे बीए सिक्स लेया है रिफाइनरी इस पहले बोल रहे है कि क्लीन करना पॉसिबल नहीं है परन्तों इन्वेस्टमेंट हुआ क्लीन अप किया आज की गाड़िया जो असी प्रतिसेत बीएस पोर से कम प्रदूशन करती हैं तो हम है ऑर इसमें लगाता है डिले डिया जा रहा है डिले किया जा रहा है इस तो मेरे खरते से पॉआउर प्लांट समें बहुत ज्यान देने की जरूत है क्योंकि एक तो इसमें प्रदूशन बहुत ज़ादा होता है और दूसरा रिन्यूबल एनरजी की तरफ हमें आगे होगा क्योंकि इनका है काफी जादा है कोल और डीजल यह प्रमुक्त और पर एर पॉलुशन साइंटिस्ट ने पाया है कि इनके जलाने से जो प्रोदूशन निकलता है वो सेहत के लिए कार्शियन या कार्शियनिक होते हैं कैंसर जी जी राइट लेकिन आज कल अभी सिच्व सब्सक्राइशन से जादा आज भी हम लोग हमारी इलेक्रिसिटी जनरेशन जो यह वो फर्म बेज़ ज़ादा करके हैं जो पावर प्लांट्स हैं तो उनको कम करने कि अभी प्राइम मिनिस्टर ने भी वहां पर बात की सी ओपी में कि हम लोग टूजन सेवंटी तक का हमार जो बैलेंस का बात हैं तो उन्होंने बोला है कि हम लोग सोलार और वहां पर जाएंगे ज्यादा वीन्ड एनर्जी की और जाएंगे लेकिन आपको लगता है कि यह पॉसिबल है फचास साल में पूरा सीनेरियो चेंज करना यह समय है क्योंकि जब आप बहुत लंबा टाइ हैं तो फिर लगता है कि यह बाद में भी कर लेंगे तो ऐसा नहीं होना चाहिए वह मतला इस डिकेट में हम क्या करके दिखा सकते हैं वह यह निर्धारित करेगा कि हमारा टार्गेट आगे चल कि कितना हम पूरा कर पाएं जी मैं इसमें बात रखना चाहता हूं कि इस बार जो एग्रिमेंट था ग्लास्गो में इसमें एक टेक्स बनता है इसमें टेक्स में लिखा था या मिन ड्रॉप आउट की बात थी हमारे एंवर्मेंटल मिनिस्टर ने यहन के प्रेसिडेंट को बिंती की कि फेज आउट की जगेट आप फेज डाउन की बात करो और हमारा ब पुरा प्लाइमेट चेंज का जो कॉप 26 था उसमें वह थपड लगाई है तो हमारा प्राइमेंटल सही मुला है लेकिन महारा ही भुपेंद्र यादाव ने यूएन का एप्सी के जो शर्मा ते उसको पील की और इक्स बताना चाहूँगा पावर्मेंटल जिस्ट एक मिनि इक जंगा पर हमने कोल बैस बावर पांट बड़न पर आसपास का जब बन भाब धन दोब वो भी बुद्टाइब दिखाएंगे, उन्हों ने ग्रोग कर दिखा दिया, और वो भो हो गया, क्यूंकि जो यह तो यह स्टाक्स होते हैं, जहा जाहाँ जाहा है अगर उसके जस नीचे हम पुछ भी उगा रहे हैं तो यह तो दूर जाएगा ना यहां पे तो आयगा यह त तो यह भी चल रहा है जो एक और चीज जो मैंने सुना है अगे अगे मुझे नहीं पता है यह सच है नहीं कि गवर्मेंट ने अभी वोल्डे कि रियल टाइम जो भी हमारी स्टैक्स होते है चिमनीज वगरा जिल्भी यह किलन वगरा होते है वहां से रियल टाइम मुझे लग सब्सक्राइब करें लेकिन बहुत सही का आप सब लोगों ने कि जो हमारी समस्या है हिरेन बै ने सही बताया कि जो प्राइम इस्टर ने टार्गेट रखा है 2070 का और जो भीएट जी ने बताया कि बहुत लंबा अर्सा होता है तो सब सोचते हैं कि आज नहीं खल करेंगे आराम से शायद आमारी जन्रेशन यह सोचेगी कि चलो हम तो जी लेते हैं चीज तरह से जीना है अगली जन्रेशन का वो देख लेंगे हमें कहां पड़िये हमें कहां दोजार सतर तक दिना है 2070 तक तक ही हम फिकर करें पट एनिवें 2070 की बात छोड़े हम चर्चा की समापन की ओर जा रहे तो आप सभी पैनलिस्ट से में एक फाइनल कमेंट लेना चाहूंगा कि आज जहां हम खड़े हैं एर पोल्यूशन की स्थिती में केन यू सजेश्ट एक या दो चीजे जो हमें ततकाल प्रभाव से इंप्लिमेंट करनी चाहिए according to you कि जो स्थिती में हम है कम से कम सुधार ना सके तो इससे ज्यादा बिगड़े नहीं हाला उसके लिए हमें ततकाल क्या करना चाहिए क्या ऐसी कदम उठाए तकाल कि जिसस प्रदूशन बहुत ज्यादा जो गाडियां कर रही है या इंडेस्ट्रीज कर रहे है उनका आइडेंटिफाई किया जाए उनको बंद किया जाए कुछ समय के लिए क्योंकि अगर हवा में हवा में प्रदूशन ठैर जा रहा है और फैल नहीं पा रहा है तो ग्रॉस पॉल बिल्कुल ही आलाओ नहीं करना चाहिए और जो पाव प्लांट्स है उनको अभी पाँच या च्छाय को बंद किया गया है दिल्लिया इंसे एर के आसपास पास परन्तु यह लगातार तो नहीं रह सकता तो एमिशन कंट्रूल के उपर ध्यान हमें बहुत देना होगा ताकि इंडस्ट्री पाव प्लांट्स चलें भी और प्रोदूशन कम से कम हो और पॉब्लिक ट्रांस्पोर्ट के उपर सरकार को बहुत सिरियसली ध्यान देना होगा क्योंकि हमेशा और सारे छेत्रों में वेहिकल्स भी उबर के आ रहे हैं कि यह आगे भी चलके समस्या बहुत ब साइकलिंग हो मेरकास यह सारे चेत्रों में ध्यान देने की बहुत जिरूरा ततकाल जरूबसे मैश भाई आपनी फाइनल कमेंट आपनों अवाज संब्लाए छे आपनों अवाज संब्लाए छे के दन बाई है लो जी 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 तमारा संब्लाए छे जो विवेक बाई ने तीन मुद्धे रखे तो यह फुली एगरी एंड फोर्थ वन इज दो डिफोरेस्टेशन की बात जो कर रहे हम वह कम करने चाहिए यह बात है और चौथी बात है प्लास्टिक जलाते है अपने चूले में तो यह इमेडियेटली बंद होना चाहिए क्योंकि हमारा उजवाला टूकी स्कीम हम इसम में जरिये चूले जलाते हैं तो यह भी बहुत आवश्यक्ता कि भी इमेडियेटली उसकी अवेनिस की जाए और बंद किया जाए जी जी रवी जी आपके पास आपकी पाइंडल कमेंट्स ततकाल रुप से क्या करना चाहिए हमें तो सबसे पहले जो मैं आपको बूल रहा था कि अजी सर्वर महां पर लगे हैंड़ियों घृट आले चाहिए और गोंन पर हमें पास अपास आपड़ेंगे और झाया उन पूछें तो वह सर्वर जो हम बहुत सदा इगनूर करते हैं री सस्पेंशन ऑफ डस्क जो हमारी रोड पे होता है वह नहीं बना चाहिए उसके लिए पानी या फिर अच्छी रोड बना सकते हैं जो आज कल बंजी रही है और जल्डी से यह सॉल्ड भी हो जाएगा लेकिन ज़रूरत है सबसे ज्यादा की दिशा में एक विल के साथ जैसे विएक जी ने बताया एक पोलेटिकल विल और एक एक एक्जेक्टिटिव विल जो दोनों सही तरीके से यह दी साथ-साथ चलेंगे और सही दिशा में हम काम करेंगे तो निश्चित रूप से हम इस समस की समाधान की ओल जा सकते हैं विवेक जी महेशवाई रवी जी आपने हमारे लिए समय निकाला और चज्चा में भाग लिया बहुत ही रस्प्रद और इंट्रेस्टिंग आपके व्यूज शेर किये इसके लिए वंस अगें चित्रलेखा की और से में और हिरेंदाय आपका दर्शक मित्रों आवता शनी वारे खरी मलीशु नवा विशे साथे नवा मेहमनों साथे सव ने खुबखुब शुबेच्छाओन एयर पोलिशन समस्याव माथी आपने जनेके वाए नेके खोराक शुद्द करी शकिए पाणी शुद्द करी शकिए महवा ने पन अगर्वती एविशाओने शुब कमना हो साथे मलीशु थेंक यू अगें थेंक यू पैनलिश थेंक यू वेरी माइच थेंक्स पर जॉइनिंग अस थेंक्यू